आप सभी को नवरात्रि की बहुत सारी शुभकामनाएं। तो आज हम Navratri Special में बनाने वाले हैं बिल्कुल नरम सॉफ्ट सॉफ्ट से पराठे, वो भी बिना बेले और बिना आटे के। अब आप सोचोगे कैसे ये पॉसिबल है, तो रेसिपी एंड तक देखिए, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है खाने में। और सबसे खास बात है, आप इसे बना करके ना स्टोर भी कर सकते हो और मतलब कि बिल्कुल कड़क नहीं होता। और साथ ही में मैं तीखी चटपटी टेस्टी चटनी भी शेयर करूंगी इस वीडियो में। चलिए बना लेते हैं, उम्मीद करते हैं आप खुश होंगे और स्वस्थ होंगे। तो यहाँ पर मैंने भिगोया हुआ साबूदाना लिया है 1 cup और इसमें 2 उबले हुए आलू को ग्रेट कर लेना है। आप चाहें तो मैश भी कर सकते हैं, लेकिन लम्स या गुठलियां बिल्कुल नहीं होनी चाहिए। अब इसमें मिर्ची डालेंगे कटी हुई, थोड़ी सी कड़ी पत्ता, आप चाहें तो धनिया पत्ता भी डाल सकते हैं, 2 चम्मच मूंगफली का पाउडर, आधी छोटी चम्मच काली मिर्च पाउडर और सेंधा नमक। और नॉर्मल बना रहे हो तो आप मतलब कि नॉर्मल जो नमक हम खाते हैं वो डाल दीजिए। अब कुछ इसमें नहीं डालना है और अच्छे से मैश कर लेना है, एक डो की तरह बना लेना है। इस तरीके से बाइंड हो जानी चाहिए, पानी की जरूरत नहीं पड़ती है। अगर आवश्यकता पड़े तो आप 1-2 चम्मच पानी डाल सकते हैं। गैस को स्टार्ट कर लेते हैं, तवा को बढ़िया सा गर्म होने देते हैं और उसके बाद इसमें हम आधी छोटी चम्मच के करीबन घी लगा देंगे। इस तरीके से घी को अच्छे से गर्म होने के बाद गैस का फ्लेम बिल्कुल आपको धीमा रखना है, स्लो, बहुत ज़्यादा घी नहीं गर्म करना है, बस आप घी डालिए और स्प्रेड कर लीजिए। और उसके बाद है ना इस तरीके से लोई बना लीजिए, लड्डू बना लीजिए। और ये वाली रेसिपी है ना बहुत पुरानी रेसिपी है, मतलब मेरी मम्मी जब उपवास करती थी ना तो इसी तरीके से वो बनाती थी और हम बचपन में खाते थे, मतलब टिफिन भी लेकर जाते थे, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती थी। और बस आपको दोनों हाथों की मदद से, हथेलियों की मदद से इसे चपटा कर देना है, बिल्कुल रोटी की एक गोल शेप दे देना है, पतला कर दीजिएगा, बहुत ज़्यादा मोटा मत रखिएगा। और बस ये रेडी हो गया है। अब गैस का फ्लेम हम मध्यम कर देंगे, मध्यम आंच पे धीमे धीमे इसे पकने देंगे। और जब ये अच्छे से पक जाएगा ना तो इसका कलर टोटली चेंज हो जाएगा। और यकीन कीजिए आप लोग इसे है ना व्रत में तो बनाइए ही, बिना व्रत के भी बनाकर आप मतलब खा सकते हैं और बच्चों को खिला सकते हैं। हेल्दी भी है बहुत ज़्यादा। एक तरफ से देखिए अच्छे से पक जाने के बाद इसका जो कलर है, जैसे कि मैंने बोला, बिल्कुल चेंज हो जाएगा। तब आप मतलब अंदाजा लगा लीजिएगा कि एक तरफ से पक चुका है। थोड़ा सा फिर ऊपर हम लगा देंगे और उसके बाद मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए अच्छे तरीके से जो है क्रिस्प हो चुका है एक, एक तरफ से, तो इसे हम पलट देंगे और दूसरे तरफ से भी मध्यम आंच पे अच्छे से सिकने देते हैं। ऊपर से है ना थोड़ा सा फिर से घी लगा देंगे। आप इसे तेल में भी बना सकते हैं, लेकिन हम इसे व्रत के लिए बना रहे हैं तो घी में ज़्यादा अच्छा रहेगा। और अच्छे तरीके से इस तरीके से प्रेस करते हुए बढ़िया सा इसे हम चपटा कर लेंगे, मतलब हल्का हल्का प्रेस करेंगे ताकि दूसरे साइड से भी अच्छा सा सीख जाए। और ये दूसरे साइड से भी पक चुका है, इसे मैं निकाल ली हूँ। और दूसरा पराठा इसी तरीके से मैं आपको फटाफट से बनाकर दिखाती हूँ। तो बस इसे मैंने अच्छे से फैला दिया है। जब तक पक रहा है तब तक हम हरी चटनी बनाकर रेडी कर लेंगे इसके साथ खाने के लिए। धनिया पत्ता धो लिया है, इसे हम बारीक कट कर लेंगे और साथ ही में हरी मिर्च एक बारीक कट कर लेंगे धो करके। और आप इसे ऐसे भी खा सकते हैं बिना चटनी के भी, लेकिन चटनी के साथ इसका टेस्ट दुगना बढ़ जाता है। बस हम धनिया पत्ता, हरी चटनी और दो चम्मच सेंगदाने का पाउडर यानी कि मूंगफली का पाउडर डाल दिया है। मैंने बना करके रख लिया है मूंगफली का पाउडर। सेंधा नमक डालेंगे, थोड़ा सा पानी डालेंगे और अच्छे से मिक्सी में पीस लेंगे। बस ये हमारी तीखी टेस्टी चटपटी चटनी बनकर रेडी हो गई है। आप चाहें तो इसके ऊपर थोड़ा सा नींबू का रस भी डाल सकते हैं, मतलब चटनी में। और बस ये हमारा जो पराठा एक तरफ से सिक गया है तो इसे भी हम पलट देंगे, फिर से थोड़ा सा घी लगाएंगे और बस ये पराठा भी बनकर रेडी हो गया है। तो यहाँ पर हम सारे पराठे इसी तरीके से बना लेते हैं। और ये हमारी तीखी चटपटी टेस्टी चटनी, साथ में सॉफ्ट नरम नरम गर्मा गर्म पराठे व्रत वाले, जो कि बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। तो आप इसे अपने घर पे इस नवरात्रि में बनाइए। उम्मीद करती हूँ आपको हमारी ये रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी और अपना फीडबैक कमेंट्स द्वारा ज़रूर दीजिएगा। लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिए।